Hello everyone, welcome to Advait education. मेरा नाम है Akshay Mishra और आप पढ़ रहे हैं क्लास 11th फिजिक्स की सीरीज। तो प्रीवियस वीडियो में हमने अपना टॉपिक कार्नोट इंजन शुरू कर दिया था और उसमें हमने पूरा इंजन के बारे में देखा, उसके चारे, चारों प्रोसेसेस के बारे में देखा कि कैसे प्रोसेस होते हैं, दो आइसोथर्मल कैसे प्रोसेस होते हैं, उसमें एक्सपांशन प्रोसेस होते हैं, एक आइसोथर्मल एक्सपांशन, एक आइसोथर्मल कंप्रेशन, एक एडियाबैटिक एक्सपांशन और एक एडियाबैटिक क्या होगा कंप्रेशन, ऐसे प्रोसेस होते हैं किसमें, कार्नोट इंजन में। अब हम आगे बढ़ेंगे। कार्नोट ने अपना इंजन दिया जो क्या है, एक रिवर्सिबल हीट इंजन है। रिवर्सिबल मतलब उसके सारे प्रोसेस को हम क्या कर सकते हैं, रिवर्स कर सकते हैं, और उसकी एफिशिएंसी 100% नहीं होती क्योंकि वो कुछ हीट सिंक में रिजेक्ट करता ही है। तो जो भी इंजन होंगे कुछ अपनी हीट सिंक में रिजेक्ट करेंगे ही, उनकी एफिशिएंसी 100% नहीं हो सकती। फिर भी कार्नोट क्या है, एक आइडियल इंजन है क्योंकि वो पूरे जितने भी फ्रिक्शन, जितनी भी फोर्सेस होती है डिसिपेटिव फोर्सेस, उससे वो क्या है, पूरा मुक्त है। तो कार्नोट इंजन कैसा है, एक रिवर्सिबल इंजन है। तो जितने भी नॉर्मल इंजन होते हैं उसकी हम क्या करते हैं, परफॉर्मेंस कार्नोट इंजन को देख के क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। बहुत सारे टाइम में आगे जाके आप ऐसा क्वेश्चन भी देखेंगे कि कोई इन्वेंटर रहता है, वो क्लेम करता है कि मैंने एक ऐसा इंजन बनाया है जो इतना हीट लेता है, इतना वर्क देता है और इसकी इतनी एफिशिएंसी है, और ये दोनों टेम्परेचर के बीच में क्या होता है, ये इंजन वर्क करता है। तो हमने प्रीवियसली क्या देखा कि जो कार्नोट इंजन है वो मेन किसमें वर्क करता है, दो टेम्परेचर लिमिट्स में वर्क करता है और उसकी एफिशिएंसी पूरी उसी पर डिपेंड रहती है। तो हम क्या करेंगे, जो भी वो इन्वेंटर बोल रहा है कि मैं ऐसा इंजन बनाया हूं, उसके सिर्फ टेम्परेचर लेंगे और हम देखेंगे कि इस टेम्परेचर पे कार्नोट इंजन कैसा वर्क करेगा, और यदि उसकी एफिशिएंसी कार्नोट इंजन से ज्यादा आ गई तो उसका इंजन पॉसिबल ही नहीं है। उसकी जो भी एफिशिएंसी होगी वो कार्नोट इंजन से कम ही आएगी। इसका मतलब क्या है, कार्नोट क्या है, एक रिवर्सिबल इंजन है, उससे ज्यादा एफिशिएंसी किसी की हो ही नहीं सकती। और कार्नोट इंजन जब वर्क करता है तो वो जो भी वर्किंग सब्सटेंस है उसमें, उस पर वो डिपेंड ही नहीं करती उसकी एफिशिएंसी। तो यही दो चीजें हम आज के वीडियो में देखेंगे कार्नोट थ्योरम में, और कैसे हम कार्नोट थ्योरम को प्रूव करते हैं, और ये वाली चीज की कैसे कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है सारे इंजन के यदि हम कंपेयर कर दें। क्यों? क्योंकि कार्नोट एक रिवर्सिबल इंजन है, तो कोई भी इंजन की एफिशिएंसी रिवर्सिबल इंजन से ज्यादा हो ही नहीं सकती, इंपॉसिबल है, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो इसी चीज को हम प्रूव करेंगे, और यही चीज कौन दी है, कार्नोट थ्योरम में हमने दो चीज, कार्नोट थ्योरम ने हमें ये दो चीज मिली कि ये दोनों चीज कभी हो ही नहीं सकती। तो वही चीज आज हम क्या देखेंगे, अपने वीडियो में देखेंगे। ये वाला कौन सा पार्ट है, हमारा टेंथ पार्ट है। यदि आप चैनल में नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपना टॉपिक। हमने कार्नोट थ्योरम के बारे में पूरी चीजें पढ़ ली है कि क्या होता है, उसकी थर्मल एफिशिएंसी का एक्सप्रेशन, सारी चीजें हमने क्या है देख ली है। अब नेक्स्ट टॉपिक आएगा हमारा कार्नोट थ्योरम, या दो थ्योरम भी बोल सकते हैं हम।
Carnot theorem, या एक सिंगल भी बोले क्योंकि वो क्या है, एक ही के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट जो थ्योरम है वो देखते हैं कार्नोट का क्या है। दोनों किसके लिए होगा, कार्नोट इंजन के लिए होगा, जो क्या है, एक रिवर्सिबल इंजन है। तो फर्स्ट थ्योरम देखते हैं। हीट इंजन के बारे में बात करें, हीट इंजन एक हीट इंजन जो क्या कर रहा है, दो टेम्परेचर लिमिट्स में वर्क कर रहा है। Heat engine working between, between, working between two given, ये थ्योरम की स्टेटमेंट लिखना इंपॉर्टेंट है, टू गिवन टेम्परेचर्स। कौन सा टेम्परेचर, फर्स्ट वाला कौन सा होगा हमारा T1, दो टेम्परेचर लिमिट के बीच में वर्क कर रहा है। अब T1 क्या होगा, इसका मतलब क्या है, हॉट रिजर्वायर, और इसको हम क्या बोलते हैं, हॉट रिजर्वायर को हम एक और चीज क्या बोलते हैं, सोर्स भी बोलते हैं। तो एक ऐसा इंजन और एक हीट इंजन जो वर्क कर रहा है दो टेम्परेचर में। पहला टेम्परेचर क्या है हमारा T1, जो क्या है हमारे सोर्स का टेम्परेचर है, एंड, एंड सेकेंड वाला टेम्परेचर क्या है हमारा T2, जो किसका टेम्परेचर रहता है, कोल्ड रिजर्वायर का, इसके कंपेयर में, और जिसको हम क्या बोलते हैं, सिंक भी बोलते हैं। तो एक ऐसा इंजन जो इन दो टेम्परेचर्स के बीच में वर्क कर रहा है, उसकी एफिशिएंसी कभी भी कार्नोट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती। पहला थ्योरम ये बोलता है, cannot have efficiency, cannot have efficiency more than, more than Carnot engine. एक कोई भी हीट इंजन हो, कोई भी, कोई भी इंजन हो, नॉर्मल इंजन हो, हमारे जो भी इंजन हो, तो यहाँ पे सही बोला जाए तो बोल सकते हैं हम ऑल, सारे हीट इंजन, जितने भी हीट इंजन है, ऐसे चीज जो हीट लेती है और हमें वर्क प्रोड्यूस करके देती है, जो दो टेम्परेचर के बीच में वर्क कर रहे हैं। ऑब्वियसली बात है, दो रिजर्वायर्स के बीच में हीट इंजन वर्क करता है, एक रिजर्वायर से हीट लेता है, उसको वर्क में कन्वर्ट करता है, पूरी हीट को वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकता, सेकंड लॉ वॉयलेट हो जाएगी, तो कुछ हीट को वो सिंक में रिजेक्ट करता है T2 में। तो कोई भी इंजन, उसकी एफिशिएंसी कार्नोट इंजन से ज्यादा हो ही नहीं सकती, चाहे वो कोई भी इंजन हो और वो दो टेम्परेचर के बीच में वर्क कर रहा हो। इसका मतलब यदि हम बोले कार्नोट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती, इसका मतलब क्या है, रिवर्सिबल इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती।
रिवर्सिबल इंजन बोले, ठीक है, हीट इंजन ही होगा उसका मतलब। कोई भी इंजन दो टेम्परेचर लिमिट्स में ही वर्क करेगा, ऐसा ही हीट इंजन चलता है, तो इसकी एफिशिएंसी कभी भी कार्नॉट इंजन से ज्यादा हो ही नहीं सकती। ऐसा इसलिए क्योंकि कार्नॉट क्या है, एक रिवर्सिबल इंजन है। रिवर्सिबल इंजन नॉर्मल लाइफ में बनाना पॉसिबल नहीं है। उसके सारे स्टेप को हम क्या कर सकते हैं, रिवर्स कर सकते हैं। मतलब यदि कार्नॉट का हीट इंजन ले और उसके सारे प्रोसेस हम उल्टे कर दे तो वो क्या बन जाएगा, रेफ्रिजरेटर का काम करने लग जाएगा। और रेफ्रिजरेटर और हीट पंप तो सेम चीज ही होती है, फर्क क्या होता है, बस हम अपना किसको सिस्टम मानते हैं। तो कार्नॉट इंजन को ही हम क्या बना सकते हैं, रेफ्रिजरेटर भी बना सकते हैं उल्टा करके, क्योंकि उसके सारे प्रोसेस हम रिवर्स कर सकते हैं। नॉर्मल इंजन को नहीं कर सकते क्योंकि वो सब क्या है, इरिवर्सिबल इंजन। तो कोई भी इंजन, ऑल जितने भी इंजन है, किसी की भी एफिशिएंसी कार्नॉट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती। ये क्या है, Carnot Theorem. ऐसा क्यों? क्योंकि कार्नॉट क्या है, एक रिवर्सिबल इंजन। सेकंड स्टेटमेंट क्या थी? सेकंड स्टेटमेंट ये थी कि कार्नॉट इंजन की जो एफिशिएंसी है वो क्या रहती है, इंडिपेंडेंट रहती है। तो शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं एफिशिएंसी कार्नॉट इंजन, मतलब कार्नॉट इंजन की जो एफिशिएंसी रहती है वो क्या रहती है, is independent of the working substance. कोई भी वर्किंग सब्सटेंस उसमें यूज हो रहा है जो हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, वर्क दे रहा है, कुछ हीट को सिंक में रिलीज कर दे रहा है, उस पर कार्नॉट इंजन की एफिशिएंसी वर्क मतलब डिपेंड नहीं करेगी, क्योंकि किस पे डिपेंड करती है, one minus T two by T one, सिर्फ टेम्परेचर में कि सोर्स का टेम्परेचर क्या है और सिंक का टेम्परेचर क्या है, independent of the working substance. तो अब क्या करना है, यही चीजों को हमें प्रूफ करना है। पहली चीज क्या, ठीक है, सेकंड चीज तो हमें समझ में ही आती है क्योंकि कार्नॉट जो कार्नॉट की जो एफिशिएंसी रहती है वो क्या रहती है, one minus T two by T one रहती है। ये रहती है कार्नॉट इंजन की एफिशिएंसी। इसका मतलब क्या है, ये रिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी है। तो कोई भी इंजन के यदि हम टेम्परेचर लिमिट यहां पे रखेंगे तो वो एफिशिएंसी दे देगा उसकी कार्नॉट एफिशिएंसी, मतलब उससे ज्यादा उसकी एफिशिएंसी हो ही नहीं सकती, और हंड्रेड तो होगी नहीं क्योंकि वो हीट क्या कर रहा है, रिजेक्ट कर रहा है। तो हमें क्या करना है, इस फर्स्ट चीज को प्रूव करना है, Carnot Theorem का जो हम प्रूफ में देखेंगे कि कैसे कोई भी इंजन की एफिशिएंसी कार्नॉट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती। कैसे नहीं हो सकती, इस चीज को तो प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा। तो वही चीज अब हम देखेंगे। तो अब हम देखते हैं मेन प्रूफ कि कैसे हम इसको प्रूफ कर सकते हैं कि कोई भी इंजन की एफिशिएंसी कार्नॉट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती। देखते हैं अब हम क्या करते हैं, इसका प्रूफ करते हैं। ठीक है, तो प्रूफ के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक इंजन लेना पड़ेगा। ठीक है, एक इंजन के बदले हम क्या लेते हैं, दो इंजन लेते हैं। यहाँ पे एक कौन सा रहेगा, एक रिवर्सिबल इंजन रहेगा और एक क्या रहेगा, इरिवर्सिबल इंजन रहेगा। मतलब एक कार्नॉट इंजन रहेगा और एक नॉर्मल इंजन रहेगा। ठीक है, तो एक हीट इंजन बनाते हैं, दोनों क्या होगा, सेम सोर्स और सिंक से वर्क कर रहे होंगे। तो ये हुई हमारी सोर्स जिसका टेम्परेचर क्या है, टी वन। ठीक है, और नीचे में क्या आ जाएगा हमारा सिंक।
जिसका टेम्परेचर क्या होगा? T2। ये क्या है? दोनों थर्मल रिजर्वायर है, दोनों की इन्फिनाइट हीट कैपेसिटी, कितनी भी अमाउंट ऑफ हीट इनको दो या इनसे लो, इनका टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। इसी को बोलते हैं हम <coughs> इन्फिनाइट थर्मल कैपेसिटी। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, अपने दो इंजन लेते हैं। एक इंजन कैसा होगा हमारा? फर्स्ट जो इंजन हम इस तरफ में ले रहे हैं, ये इंजन क्या है? आई। बीच में आई लिखा है, इसका मतलब क्या है? ये इरिवर्सिबल इंजन है। इसके प्रोसेसेस को हम वापस रिवर्स करेंगे तो वैसा ही स्टेट नहीं मिलेगा हमें। एक प्रकार का रियल इंजन है, रियल लाइफ में सारे प्रोसेस इरिवर्सिबल होते हैं। तो एक क्या है हमारा इरिवर्सिबल इंजन, और एक और इंजन लेते हैं हम यहाँ पे, और ये जो इंजन रहेगा, ये इंजन कौन सा रहेगा? कार्नोट इंजन रहेगा, या इसका मतलब रिवर्सिबल इंजन रहेगा। तो दूसरा इंजन हमने यहाँ पे लिया और आर लिख दिया, दोनों हीट इंजन ही है यहाँ पे। अभी हम क्या ले रहे हैं? टू हीट इंजन ले रहे हैं यहाँ पे, टू हीट इंजन। आप बुक में देखेंगे तो वो सीधा यहाँ पे रेफ्रिजरेटर लेके आपको वो सीधा एक्सप्लेनेशन बता देगा, बट आपको उससे कुछ समझ में नहीं आएगा। इवन मैं भी पढ़ा तो मेरे को भी एक बार में कुछ समझ में नहीं आया वो। तो आप जब उसको अच्छे से देखेंगे कि होता क्या है, तब आपको उसकी फीलिंग आएगी और क्या होगा वो समझ में आएगा। ठीक है, हमने दो इंजन लिए, एक इरिवर्सिबल इंजन और एक क्या है हमारा रिवर्सिबल इंजन। ठीक है, अब इसमें हम क्या करते हैं देखते हैं। तो सोर्स से क्या होगा, दोनों इंजन है, दोनों हीट इंजन है, तो दोनों इंजन क्या करेंगे, सोर्स से हीट लेंगे Q1, और ये इंजन रिवर्सिबल इंजन भी क्या लिया, सोर्स से हीट लिया Q1। दोनों इंजन का काम क्या है, दोनों हमको क्या देंगे, वर्क आउटपुट देंगे। हीट लेंगे, हीट इंजन है, हीट इंजन वर्क लेता है, हीट लेता है और हमें वर्क आउटपुट देता है। ठीक है, और ये रिवर्सिबल इंजन भी क्या देगा, हमें वर्क आउटपुट देगा। एक को हम क्या ले लेते हैं, डैश ले लेते हैं। ठीक है, तो जो इरिवर्सिबल इंजन वाला है उसका हम डब्ल्यू डैश ले लेते हैं। ओके, अब ये दोनों क्या करेंगे, अपनी कुछ हीट लेंगे, कुछ हीट का जितनी भी हीट है उसके कुछ अमाउंट का वो वर्क प्रोड्यूस करेंगे और कुछ हीट बची जाएगी जिसको वो क्या करेंगे, सिंक में रिजेक्ट कर देंगे Q2, क्योंकि पूरी हीट को वो वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते, सेकंड लॉ वॉयलेट हो जाएगी और ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। ये इंजन ही खुद गर्म हो जाएगा थोड़ी सी हीट लेके, तो लॉस हो ही जाएगा वहां पे फ्रिक्शन का। एक रिवर्सिबल इंजन है, एक इरिवर्सिबल, एक इरिवर्सिबल और रिवर्सिबल इंजन। ये इंजन में थोड़ा सा लॉस होगा और ये इंजन क्या है, रिवर्सिबल है, कोई टेंशन नहीं, सारी डिफेक्ट से वो फ्री है, कार्नोट इंजन है ये वाला हमारा। ठीक है, तो अब इसके पहले हम देख लेते हैं। फर्स्ट हमने एक क्या लिया है, आर लिया है। तो ये जो आर है ये क्या है हमारा, रिवर्सिबल इंजन है, रिवर्सिबल इंजन। इसका मतलब हम इसको क्या बोल सकते हैं, ये क्या है, कार्नोट इंजन है।
ठीक है, दूसरा वाला जो आई हमने लिया है वो आई क्या है, एक इरिवर्सिबल इंजन है, मतलब इरिवर्सिबल इंजन। इरिवर्सिबल इंजन मतलब जितने भी रियल लाइफ के इंजन होते हैं सब इरिवर्सिबल होते हैं। तो एक प्रकार से हम इसको क्या बोल सकते हैं, रियल इंजन। दोनों इंजन दो टेम्परेचर लिमिट्स पे वर्क कर रहे हैं, दो थर्मल रिजर्वायर्स के बीच में वर्क कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज हो गई। अब हमें प्रूफ क्या करना है, हमें मेन प्रूफ करना है, प्रूफ ये करना है कि जो रिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी है, मतलब जो कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी है ये वाले, वो क्या होगी, हमेशा ज्यादा होगी as compare to irreversible engine से। ये चीज क्या करनी है, हमको प्रूफ करनी है। और यही स्टेटमेंट बोला कार्नोट का पहला थ्योरम कि कोई भी इंजन हो इस दुनिया में उसकी एफिशिएंसी कार्नोट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती यदि वो दो टेम्परेचर लिमिट्स में वर्क कर रहा है, क्योंकि कार्नोट एक रिवर्सिबल इंजन है। ये चीज हमें प्रूफ करनी है। तो ये चीज प्रूफ करने के लिए हम कैसे प्रूफ करेंगे, हमको ये मानना पड़ेगा, या तो हम सीधा मान ले तो प्रूफ ऐसी हो जाएगा, नहीं प्रूफ करने मतलब प्रूफ करना चाहते तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसका उल्टा सोचना पड़ेगा। ये मानते हैं हम कि ठीक है रिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी ज्यादा नहीं है, हमारे इरिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी ज्यादा है। ऐसा हम क्या कर लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं कि जो हमारा इरिवर्सिबल इंजन है, मतलब जो हमारे रियल लाइफ का इंजन है, उसकी एफिशिएंसी ज्यादा है भाई कार्नोट इंजन से, ऐसा हम मान लेते हैं, तभी ये चीज प्रूफ होगी। क्योंकि जब हम ये चीज मानेंगे और जो चीज हम एज्यूम किए वो गलत हो गई, इसका मतलब ये चीज क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। तो हम मान लेते हैं इरिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी ज्यादा है, हम जो ने जो इंजन बनाया है उसकी एफिशिएंसी कार्नोट इंजन से ज्यादा है, ठीक है, तो ये चीज हम एज्यूम कर लेते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो इंजन का यहाँ पे पूरा चीज हो गया, ये वर्क प्रोड्यूस कर रहा है और ये अब इसकी एफिशिएंसी हमने ज्यादा मान ली, ठीक है, तो हम एज्यूम कर रहे हैं जो थ्योरम है उसका हम उल्टा एज्यूम कर रहे हैं। जो एफिशिएंसी होगी इरिवर्सिबल इंजन की वो क्या है, ज्यादा है as compare to reversible engine. Reversible engine मतलब कार्नोट इंजन से उसकी एफिशिएंसी क्या है, ज्यादा है। ये चीज हम क्या कर रहे हैं, एज्यूम कर ले रहे हैं, ठीक है। अब एफिशिएंसी फॉर्मूला क्या होता है, आउटपुट बाय इनपुट। नॉर्मल यदि हम थर्मल एफिशिएंसी का फॉर्मूला देखें इंजन का, तो वो क्या रहता है, आउटपुट बाय इनपुट होता है। मतलब कितना हमने उसको इनपुट दिया और वो कितना हमें आउटपुट दिया, वही बताएगी एफिशिएंसी। जितना इनपुट दे रहे हैं पूरा कन्वर्ट कर दे रहे हैं तो 100% एफिशिएंसी। तो एफिशिएंसी में क्या होगा, यहाँ पे हमें आउटपुट क्या मिल रहा है, दोनों इंजन हीट इंजन है, आउटपुट हमें मिल रहा है वर्क डन, डब्ल्यू डैश और डब्ल्यू मिल रहा है, और दोनों के इनपुट क्या ले रहे हैं, दोनों हीट ले रहे हैं क्यू वन, दोनों हीट क्यू वन लेंगे। यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि सोर्स आधा आधा कर, सोर्स आधा आधा क्यू वन दे देगी, ऐसा नहीं, ये source same amount of Q one इसको भी देगी और इसको भी देगी, क्योंकि सोर्स तो थर्मल रिजर्वायर है, वो कितनी भी हीट दे दे उसके टेम्परेचर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
ठीक है, तो एफिशिएंसी क्या होती है? Output by input. Irreversible engine का आउटपुट क्या है, हमें मिल रहा है डब्ल्यू डैश, और इनपुट क्या ले रहा है, Q1 ले रहा है। और ये चीज क्या है, बड़ी है, हमने एज्यूम किया है एज कंपेयर टू ये W क्या है, रिवर्सिबल इंजन का वर्क आउटपुट है, और इनपुट क्या ले रहा है, ये भी Q1 ले रहा है। ये चीज हम क्या कर रहे हैं, एज्यूम कर रहे हैं। ठीक है, तो इससे क्या हो जाएगा, यहाँ से मतलब Q1 Q1 cancel out हो जाएगा, मतलब दोनों यदि सेम हीट लें, एक इरिवर्सिबल इंजन और रिवर्सिबल इंजन दोनों सेम हीट लें, तो W डैश क्या होगा, ज्यादा होगा एज कंपेयर टू W। मतलब हम जो ये चीज एज्यूम किए, इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जो हमारा इरिवर्सिबल इंजन का वर्क आउटपुट है वो ज्यादा है और दोनों सेम हीट ले रहे हैं। ये चीज क्या कर ली हमने, एज्यूम कर ली कि हमारा इरिवर्सिबल इंजन का वर्क आउटपुट हमें ज्यादा मिल रहा है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या करेंगे, अब जो एक इंजन है यहाँ पे, ये वाला तो इरिवर्सिबल इंजन है, ये हीट इंजन जैसा ही चलेगा। ये जो आर है, ये आर क्या है, कार्नोट हीट इंजन है, मतलब रिवर्सिबल हीट इंजन है। इसको हम क्या करेंगे, रिवर्स कर देंगे। अब जब वो रिवर्सिबल हीट इंजन है तो उसको हम रिवर्स कर देते हैं पूरे इसके प्रोसेस को। मतलब अब ये क्या करने लग जाएगा, सिंक से हीट लेने लग जाएगा, सोर्स को देने लग जाएगा, बस इसको वर्क देना पड़ेगा। यदि हम इसके सारे प्रोसेस रिवर्स कर देंगे, और ऐसा कर सकते हैं क्योंकि कार्नोट इंजन के सारे कार्नोट साइकिल की सारी प्रोसेस रिवर्सिबल होते हैं, उनको रिवर्स कर सकते हैं। तो जब इसको हम रिवर्स कर देंगे ना, तो ये क्या बन जाएगा बताओ, एक रेफ्रिजरेटर बन जाएगा या हीट पंप बन जाएगा। दोनों तो सेम ही चीज होती है, सिस्टम क्या मान रहे हैं वही बस चेंज होता है। इसके सारे प्रोसेस हम रिवर्स किए तो ये रेफ्रिजरेटर और हीट पंप बन जाएगा। और सिर्फ इसी को हम रिवर्स कर सकते हैं, इसको नहीं कर सकते क्योंकि ये इरिवर्सिबल इंजन है। उसको प्रोसेस को रिवर्स करके उसको हम रेफ्रिजरेटर और हीट पंप नहीं बना सकते, सिर्फ कार्नोट इंजन ही बनेगा क्योंकि उसके सारे प्रोसेस क्या होते हैं, रिवर्सिबल होते हैं। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, नाउ लेट जो आर है हमारा, आर हमारा क्या है, एक रिवर्सिबल कार्नोट इंजन है। इसको हम क्या कर रहे हैं, विल बी रिवर्स्ड, पूरा हम इसको रिवर्स कर दे रहे हैं, उल्टा कर दे रहे हैं। ठीक है, तो जब इसको हम रिवर्स करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, हमारा रेफ्रिजरेटर बन जाएगा। और कुछ बुक्स में आप देखेंगे तो वो आपको हीट पंप भी बोलेगा। कोई टेंशन नहीं, दोनों सेम ही चीज है, दोनों सेम ही चीज है। क्या हम अपना सिस्टम लेते हैं वो फर्क पड़ता है। एसी का एक डब्बा अंदर रखा है, एक डब्बा बाहर लगा हुआ है, एसी के घर के एसी का। बाहर वाले को अंदर लगा दे और अंदर वाले को बाहर लगा दे, वो एक प्रकार का हीटर का काम करने लग जाएगा। सेम वही चीज। ठीक है, ये चीज हो गई। अब हम क्या करते हैं, एक को पूरा हम क्या कर रहे हैं, रिवर्स कर रहे हैं। तो उसके लिए हम क्या देखते हैं, डायग्राम देखते हैं, फिर से बनाते हैं। ये हो गई सोर्स जिसका टेम्परेचर है T1, और नीचे क्या आ जाएगा हमारा सिंक।
जिसका टेम्परेचर क्या है? T2 ठीक है? इरिवर्सिबल इंजन को तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, वो जैसा चल रहा है वैसा ही चलेगा और इसका वर्क आउटपुट ज़्यादा मिल रहा है हमें। इरिवर्सिबल इंजन जो क्या दे रहा है हमें, थोड़ा सा और साइड से बना दे, क्योंकि अब क्या करेंगे, इन के बीच के वर्क के भी, वर्क में भी हम लेन देन लगा देंगे। तो ये हो गया हमारा इरिवर्सिबल इंजन, ये तो जैसे चल रहा था वैसे ही चलेगा, सोर्स से हीट लेगा, Q1 हमें क्या देगा, वर्क करके देगा, और इसके वर्क को हम कैसे डिनोट कर रहे थे, W डैश से। पूरी हीट को वो वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकता, कुछ हीट को उसको सिंक को रिजेक्ट करना ही पड़ेगा, ये इंजन का तो बेसिक ही प्रिंसिपल है, ठीक है। इसका वर्क ज़्यादा है, और जो दूसरा इंजन था हमारा रिवर्सिबल इंजन, कार्नॉट इंजन, उसके हम सारे प्रोसेस को क्या कर दे रहे हैं, रिवर्स कर दे रहे हैं, ठीक है। ये डायग्राम देखिए, हीट ले रहा है, वर्क दे रहा है, कुछ हीट सिंक पे रिजेक्ट कर दे रहे हैं, रिवर्स कर देंगे। सिंक से हीट लेगा, वर्क इसको देना पड़ेगा, और कुछ हीट वो क्या करेगा, सोर्स में देगा। जैसे ही रिवर्स करेंगे, तो जैसे ही हम इसको रिवर्स किए, क्या करेगा ये, कुछ वर्क लेगा, क्योंकि अब ये क्या बन गया है, रेफ्रिजरेटर बन गया या हीट पंप बन गया। तो जब इसको हम वर्क देंगे तो वो क्या करेगा, सिंक से हीट निकालेगा Q2, और क्या करने लग जाएगा, सोर्स को हीट देने लग जाएगा Q1। अब ये क्या है, इसको हम क्या बोल सकते हैं, जो ये आर है हमारा, इसको हम बोल सकते हैं कार्नॉट रेफ्रिजरेटर या कार्नॉट हीट पंप बोले, या दोनों का मिला के रिवर्सिबल इंजन बोलते हैं। Reversible engine heat pump, heat engine भी बन सकता है, रेफ्रिजरेटर हीट पंप भी बन सकता है, हीट पंप भी बन सकता है, जब उसके प्रोसेस को हम क्या कर दे, रिवर्स कर दे, ठीक है। तो अब क्या हुआ, इसको हमने प्रोसेस को रिवर्स कर दिया। अब ये क्या है, जो रिवर्सिबल इंजन है, मतलब जो रेफ्रिजरेटर हो गया है, अब ये ये क्या करेगा, रेफ्रिजरेटर कुछ वर्क लेता है, हमें एसी को बिजली पावर देनी पड़ती, तभी वो क्या करता है, रूम से हीट निकाल के एटमॉस्फेयर में छोड़ता है। रूम से हीट निकाल के, ये हमारा रूम है यदि रेफ्रिजरेटर माने तो, और एटमॉस्फेयर में हीट छोड़ रहा है। क्यों ऐसा कर रहा है, क्योंकि हम उसको वर्क दे रहे हैं, ठीक है। तो ये जो वर्क इसको सप्लाई हो रहा है वो हम क्या करते हैं, इसी से दे देते हैं, जो डब्ल्यू डैश मिल रहा है हमें। डब्ल्यू डैश तो वर्क दे ही रहा है, यहाँ पे एक इरिवर्सिबल इंजन दोनों को कनेक्ट कर देते, इसी का वर्क कुछ इसको दे देते। ऑब्वियसली बात है ये वर्क ज्यादा है, यदि इसका वर्क मैं थोड़ा सा इरिवर्सिबल इंजन का वर्क मैं रेफ्रिजरेटर को दूँगा तो भी मेरे पास कुछ वर्क बच जाएगा, क्यों, क्योंकि ये वर्क ज्यादा है। और जब हमने इस कार्नॉट इंजन को रिवर्स किया तो जितना वर्क ये पहले दे रहा था उतना ही वर्क तो लेगा, और ये जितना वर्क दे रहा था वो इससे कम था, रिवर्सिबल इरिवर्सिबल इंजन से वो कम था। तो जब ये रिवर्स हो जाएगा, इसको हम कुछ वर्क देंगे, इसी इंजन से वर्क दे देते इसको, और जब इसको हम वर्क दे भी देंगे जितना वर्क इसको चाहिए, उसके बाद भी कुछ अमाउंट बच जाएगा, क्योंकि डब्ल्यू डैश बड़ा है यहाँ पे। ओके, तो ये चीज आपको समझ में आई। अब हमने क्या कर दिया, इसको रिवर्स कर दिया। तो जब हमने रिवर्स किया तो डब्ल्यू डैश तो हम जानते ही है बड़ा है डब्ल्यू से, ठीक है, W डैश बड़ा ही है यहाँ पे W से, तो उतना वर्क तो हम उसको देंगे ही। ओके, अब हमने क्या कर दिया, इसको रिवर्स कर दिया। अब हम देखते हैं now Q1 supplied, supplied by R, R मतलब क्या, जो अभी क्या हो गया है हमारा रेफ्रिजरेटर हो गया, कार्नोट रेफ्रिजरेटर। तो जो ये Q1 सप्लाई करेगा, पहले स्टेटमेंट लिख लेते हैं फिर मैं आपको समझा दूंगा। Is same which is received by, by कौन रिसीव कर रहा है, जो हमारा इरिवर्सिबल इंजन आई रिसीव कर रहा है। सो सोर्स मे बी एलिमिनेटेड। ठीक है, अब देखते हैं जैसे ही हमने उसको रिवर्स किया तो यहां पे क्या हुआ, इसको हम कुछ वर्क दे रहे हैं तो भी कुछ वर्क बच जा रहा है। अब ये क्या करेगा, जितनी हीट वो ले रहा था उतनी हीट उसको अब देगा। Q1 सेम क्वांटिटी रहेगा, Carnot refrigerator Q1 heat source को देते रहेगा। ठीक है, अब जब ये सोर्स को हीट Q1 दे रहा है और ये क्या ले रहा है, सोर्स से उतने ही अमाउंट ऑफ हीट Q1 ले रहा है, तो ऊपर वाले रिजर्वायर की क्या जरूरत है, इसको ही इससे कनेक्ट कर देते सीधा। तो जितनी हीट ये देगा कार्नोट रेफ्रिजरेटर उतनी हीट क्या करेगा, ये इरिवर्सिबल इंजन ले लेगा और इसी को यही चलाएगा। उसके बाद कुछ वर्क भी बच जाएगा हमारे पास। वाह, ये तो खतरनाक हो गया। ठीक है, देखते हैं। तो जब हम क्या कर देंगे, Q1 तो सेम ही जा रहा है, इसको भी वो Q1 सेम दे रहा है, ये भी Q1 सेम ले रहा है। सोर्स को एलिमिनेट कर देते हैं, अब सोर्स की जरूरत ही नहीं है अब तो, क्या टेंशन। ठीक है, फिर से बनाते हैं। ये हो गया हमारा इरिवर्सिबल इंजन और ये हो गया हमारा कार्नोट रेफ्रिजरेटर। कार्नोट इंजन ही है, उसको हमने रिवर्स कर दिया तो वो रेफ्रिजरेटर बन गया। ओके, नीचे क्या है दोनों के, सिंक है जिसका टेम्परेचर क्या है हमारा T2 है। और ये इंजन क्या कर रहा है, ऊपर से हीट ले रहा था Q1, ठीक है, तो पहले हम क्या करते हैं, इसका नीचे वाला हिस्सा बनाते हैं। ये इंजन था इरिवर्सिबल, तो ये Q2 हीट रिजेक्ट कर रहा होगा, और ये रेफ्रिजरेटर है तो ये क्या ले रहा है, Q2 हीट ले रहा है। इसका ही अमाउंट ऑफ वर्क हम क्या कर रहे हैं, इसी को दे दे रहे हैं। तो ये क्या था, W डैश वर्क प्रोड्यूस कर रहा था। अलग-अलग बनाते हैं तो और अच्छे से समझ में आएगा। जो इरिवर्सिबल इंजन है वो W डैश वर्क प्रोड्यूस कर रहा था और ये वर्क ले रहा है कौन सा, W। दोनों को कनेक्ट करते हैं तो भी हमारे पास कुछ वर्क बच जाएगा, W डैश माइनस W, कुछ नेट आउटपुट वर्क हमें मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, और जो R था हमारा, जो हीट दे रहा था हमें Q1, इसी हीट को हम इसी को दे देते हैं।
यही हीट हम क्या किए, इसको दे दिए। ऊपर वाला जो सोर्स है, मतलब जो हॉट रिजर्वायर है, वो क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया अब सीधा। ठीक है, तो अब यदि हम इस इंजन को देखें तो ये इंजन क्या कर रहा है हमें, ये इंजन को यदि हम देखें तो ये इंजन क्या कर रहा है, हमने माना है कि रिवर्सिबल इरिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी ज्यादा है, तो ये इंजन क्या कर रहा है, एक रेफ्रिजरेटर को भी चला रहा है। ठीक है, उस वो जो रेफ्रिजरेटर हीट दे रहा है उसी हीट को यूज कर ले रहा है, एक ही सिंक के साथ क्या कर रहा है, एक इंजन है और एक ही सिंक के साथ क्या कर रहा है, हीट एक्सचेंज कर रहा है और नेट वर्क प्रोड्यूस कर रहा है, W डैश माइनस डब्ल्यू। तो इसका मतलब क्या है, सिर्फ एक ही रिजर्वायर से वो हीट ले रहा है और वर्क नेट वर्क प्रोड्यूस कर रहा है। तो ये तो गलत हो जाएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। क्यों ऐसा नहीं हो सकता? क्योंकि ये सेकंड लॉ को वॉयलेट कर देगा। सेकंड लॉ मतलब क्या, केल्विन प्लैंक की स्टेटमेंट वॉयलेट हो जाएगी। ये जो दो इंजन है वो सिर्फ एक रिजर्वायर से चल रहे हैं और नेट वर्क प्रोड्यूस कर रहे हैं। ठीक है, कैसे केल्विन प्लैंक की स्टेटमेंट वॉयलेट हो जाएगी देखते हैं। क्या बोलती है केल्विन प्लैंक की स्टेटमेंट। केल्विन प्लैंक की स्टेटमेंट मतलब क्या है, सेकंड लॉ। सेकंड लॉ दो पार्ट से बना है, एक केल्विन प्लैंक की स्टेटमेंट, दूसरी क्लॉसियस की स्टेटमेंट। केल्विन प्लैंक की स्टेटमेंट यदि कोई वॉयलेट कर दिया तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो क्लॉसियस की वॉयलेट ना करे, और क्लॉसियस की कोई वॉयलेट कर दिया तो ऐसा ना हो सकता है कि वो केल्विन प्लैंक की वॉयलेट ना करे। तो दोनों मिलकर सेकंड लॉ बनती है, एक को भी वॉयलेट करेंगे दूसरी भी वॉयलेट हो जाएगी। तो क्या बोलती है Kelvin Planck statement, it is impossible, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है to construct an engine that operates in a cycle. ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि हम एक ऐसा इंजन बना पाए जो साइकिल में चले and produce no effect other than work output. और वो क्या कर रहा है, कोई और इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, सिर्फ वर्क आउटपुट दे रहा है हमें। And exchange of a heat with a single heat reservoir. तो ऐसा इंजन बनाना इंपॉसिबल है जो क्या दे हमें नेट वर्क आउटपुट दे और सिर्फ एक ही रिजर्वायर से क्या करे वो हीट एक्सचेंज करे। इंपॉसिबल है ऐसा बनाना, बन ही नहीं सकता। यही बोलती है केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट। किसके लिए अप्लाई होती है, हीट इंजन के लिए। ठीक है, डायग्राम में देखते हैं, एक ये हीट इंजन है, सिर्फ एक ही सोर्स से हीट ले रहा है और इस पूरी हीट को वो वर्क में कन्वर्ट कर दे रहा है। इसका मतलब ये कोई हीट वो रिलीज ही नहीं कर रहा है, मतलब कोई हीट उसमें लॉस्ट ही नहीं हो रहा है, यहाँ पे सिंक में कोई हीट दे ही नहीं रहा है। इंपॉसिबल है, ऐसा इंजन बन ही नहीं सकता। क्यों ऐसा नहीं बन सकता? क्योंकि वो पूरी हीट को वर्क में चेंज ही नहीं कर सकता। सेकंड लॉ, यदि ये इंजन हीट लेता है तो इसकी खुद की बाउंड्री वॉल या खुद के इसके कुछ सिस्टम ही गर्म हो जाएंगे जो हीट लॉस कर देंगे, और पिस्टन सिलेंडर में जो फ्रिक्शन होता है उसके कारण भी कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस हो ही जाएगी। जितनी वो एनर्जी लिया है उतनी एनर्जी वो कन्वर्ट नहीं कर सकता, तो ये इंपॉसिबल है। ऐसा इंजन पॉसिबल है जो कुछ अमाउंट ऑफ हीट को वर्क में कन्वर्ट करे, कुछ जो लॉस्ट हीट है उसको वो क्या कर दे, सिंक में रिजेक्ट कर दे। तो यही क्या है हमारी केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट। तो जो हमने एजम्पशन लिया इसका मतलब वो क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। हमने जो एजम्पशन लिया था, क्या एजम्पशन लिया था हमने, कि जो हमारा इरिवर्सिबल इंजन है उसकी एफिशिएंसी क्या है, ज्यादा है as compare to reversible engine. तो ये एजम्पशन हमारा क्या हो गया, रॉन्ग हो गया।
जब ये चीज रॉन्ग हो गई तो इसके अपोजिट वाली चीज सही हो जाएगी। इसका मतलब क्या कि अपोजिट वाली चीज ये है कि कोई भी इंजन की एफिशिएंसी रिवर्सिबल इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती। एक रिवर्सिबल इंजन के बारे में बात करें या हम इसको बोल दें कार्नॉट इंजन, जो इकलौता रिवर्सिबल इंजन होता है, किसी भी इंजन की एफिशिएंसी इससे कम ही होगी, इससे ज्यादा हो ही नहीं सकती एफिशिएंसी इरिवर्सिबल इंजन। तो यही चीज है, तो वही चीज हमें स्टेटमेंट में बोली और यही चीज क्या कर दी हमने, प्रूफ कर दी। क्या थी स्टेटमेंट हमारी? सारे हीट इंजन जो दो टेम्परेचर के बीच में वर्क कर रहे हैं उनकी एफिशिएंसी कभी भी कार्नॉट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती। और सेकंड वाले का तो प्रूफ हमें ऐसी दिखता है, T two by T one उसका फॉर्मूला होता है, तो वर्किंग सब्सटेंस की तो कोई बात ही नहीं आ रही है वहां। तो ये चीज हमने क्या कर दी, प्रूफ कर दी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कार्नॉट थ्योरम हो गया हमारा प्रूफ, तो आपको समझ में आया एकदम अच्छे से। तो किसी भी इंजन की एफिशिएंसी कार्नॉट इंजन से ज्यादा नहीं हो सकती। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब जब हमने कार्नॉट रेफ्रिजरेटर देख ही लिया है, कार्नॉट इंजन को ही पूरा रिवर्स कर दे तो वो कार्नॉट रेफ्रिजरेटर बन जाता है, तो उसके बारे में हम देख लेते हैं। और रेफ्रिजरेटर की हम क्या निकालते हैं, coefficient of performance. Coefficient coefficient of performance किसकी देखेंगे हम, ऑफ कार्नॉट इंजन। अब किसी को डाउट हो सकता है कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस हम कार्नॉट इंजन क्यों लिखें, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस तो रेफ्रिजरेटर की होती है, कार्नॉट इंजन को रिवर्स करते हैं वो इकलौता रिवर्सिबल इंजन है जो रेफ्रिजरेटर और हीट पंप बन सकता है। तो coefficient of performance Carnot engine की बोले, इसका मतलब वो कार्नॉट इंजन रिवर्स डायरेक्शन में चल रहा है और रेफ्रिजरेटर बन चुका है। ठीक है, तो कार्नॉट रेफ्रिजरेटर के लिए फॉर कार्नॉट रेफ्रिजरेटर, अब आपको समझ में आ रहा है कैसे कार्नॉट इंजन रेफ्रिजरेटर बन जा रहा है। यदि हम इसके लिए बात करें तो इसके लिए हम एक एक्सप्रेशन यूज करते हैं Q1 by Q2 equal to T1 by T2। ये एक्सप्रेशन हम क्या करते हैं, यूज करते हैं कार्नॉट इंजन के लिए। कोई टेंशन नहीं है, अभी हम एक न्यूमेरिकल्स बनाएंगे उसमें हमें ये एक्सप्रेशन को प्रूफ करना ही पड़ेगा, तो हम वहां पे क्या कर देंगे, इसको प्रूफ कर देंगे कि कैसे आता है। ठीक है, अब हम कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस की बात करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, बीटा से डिनोट करते हैं, या हम बोले सीओपी, क्योंकि क्या है, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस है। क्या होता है इसका आ, मतलब formula, desired effect by work input. क्या डिजायर्ड इफेक्ट है हमारा, रेफ्रिजरेटर रहा तो हमारा डिजायर्ड इफेक्ट क्या हो जाएगा, Q2 हो जाएगा, जो वो नीचे यहाँ पे यहाँ पे जहाँ पे ठंडा कर रहा है। एसी के लिए ये रूम के अंदर का हिस्सा, फ्रिज के लिए ये फ्रिज के अंदर का हिस्सा, यहाँ से वो हीट निकाल रहा है और कितना वर्क दे रहा है। तो आउटपुट बाय एक प्रकार से रेफ्रिजरेटर की यदि हमें एफिशिएंसी जाननी है तो उसको हम कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस बोलते हैं। तो डिजायर्ड इफेक्ट, एक रेफ्रिजरेटर का डिजायर्ड इफेक्ट क्या होता है, Q2 होता है कि कितना वो हीट निकाल रहा है, जिस स्पेस को हमें क्या करना है, ठंडा करना है, और ये उसका आउटपुट हुआ। इनपुट क्या, जो हम उसको वर्क दे रहे हैं। नॉर्मली हम कैसा देते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हैं उसको, तो कितना हम उसको वर्क दे रहे हैं, ये चीज होती है। ठीक है, अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, जो Q2 है इसको हम क्या कर सकते हैं, W को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। कैसे, ठीक है, एक रेफ्रिजरेटर को देखते हैं और वहाँ से हम समझते हैं। यह है हमारा रेफ्रिजरेटर, एक रेफ्रिजरेटर टाइप ही है। यदि यहाँ पे मैं रेफ्रिजरेटर को एक पॉइंट ले लूँ तो इसके अंदर क्या आ रहा है, W वर्क डन आ रहा है, Q1 हीट वो बाहर दे रहा है और Q2 हीट वो सिंक से ले रहा है। एनालिसिस करते हैं, Q1 बाहर की तरफ इक्वल टू W, Q1 बाहर जा रहा है और W और Q2 अंदर आ रहे हैं, तो W प्लस Q2। तो यहाँ से हम W इक्वल टू क्या बोल सकते हैं, Q1 माइनस Q2 बोल सकते हैं। बिल्कुल, किस हर केस में, इंजन के केस में भी यही आता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे। तो W को हम क्या बोल सकते हैं, Q1 माइनस Q2 बोल सकते हैं। ये जो फॉर्मूला है हीट का, हीट के फॉर्म में कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस निकालने का, ऐसा आप सारे रेफ्रिजरेटर का निकाल सकते हैं, हर एक रेफ्रिजरेटर का। मगर जब टेम्परेचर के टर्म में आया तो वो सिर्फ एक रिवर्सिबल रेफ्रिजरेटर का ही निकलेगा और सारे लोगों के लिए वो लागू नहीं होगा। तो यही जो होगा वो किसके बराबर होगा, T2 by Q1 के बदले आ जाएगा T1 और Q2 के बदले आ जाएगा T2। तो याद रखिएगा ये जो फॉर्मूला है इसको आप हर रेफ्रिजरेटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो रिवर्सिबल हो या इरिवर्सिबल हो। मगर ये जो फॉर्मूला है T one by T, T one minus T two, T one minus T two, ये सिर्फ एक रिवर्सिबल इंजन में ही हम लगा सकते हैं। तभी तो रिवर्सिबल इंजन को हम चेक करते हैं कि इससे ज्यादा एफिशिएंसी तो नहीं है। कोई भी रिवर्सिबल इंजन की एफिशिएंसी हम इससे चेक कर सकते हैं कि कार्नोट से ज्यादा तो नहीं हो जा रही है, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो याद रखिएगा ये जो फॉर्मूला है सिर्फ रिवर्सिबल इंजन के लिए, ये कोई भी इंजन में हम लगा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, बीटा या सीओपी हम बोले तो वो क्या हो जाएगा, T two by T one minus T two, और यही होगा हमारा एक्सप्रेशन। क्योंकि क्या है, हम क्या ले रहे हैं, हम तो अपना कार्नोट रेफ्रिजरेटर ले रहे हैं, रिवर्सिबल इंजन ले रहे हैं, तो ये क्या है, ये उसका एक्सप्रेशन हो जाएगा। ठीक है, अब यदि हम यहाँ पे देखते हैं, अब यदि हम यहाँ पे एक एजम्पशन देखते हैं, यदि क्या हुआ हमारा टी टू जीरो हो गया, यदि हमारा टी टू जीरो हो गया और जीरो क्या, जीरो केल्विन हो गया, क्या जीरो केल्विन से नीचे टेम्परेचर जाता है? हो ही नहीं सकता। जीरो केल्विन ही कोई नहीं पहुँच पाया तो जीरो केल्विन से नीचे क्या जाएगा, मतलब क्या minus two seventy three point one five degree Celsius, minus two seventy three degree Celsius, समझ रहे हैं आप? तो इतना तो वो जा ही नहीं सकता। इसके नीचे यदि कोई किसी का temperature T two zero kelvin रहा, इसका मतलब जो ये रेफ्रिजरेटर है यहाँ पे, सिर्फ ये रेफ्रिजरेटर की बात करें, ये जो सिर्फ रेफ्रिजरेटर है, इसकी sink zero degree temperature zero kelvin में है, तो वो क्या ही हीट निकालेगा भाई, उससे निकाल ही नहीं सकता। तो इसका मतलब जब किसी का टी टू जीरो हो गया, मतलब उसका सिंक का टेम्परेचर जीरो केल्विन हो गया, तो उससे वो और क्या हीट निकाल लेगा भाई, कर ही नहीं सकता ठंडा। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, जो उसका कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस है तो वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बीटा क्या हो जाएगा, उसका जीरो हो जाएगा। मतलब यदि किसी का सिंक का टेम्परेचर जीरो केल्विन पहुंच गया तो उससे क्या ही हीट निकाल लेगा, तो कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी वहां। ठीक है, मतलब कोल्ड बॉडी क्या है, एब्सोल्यूट जीरो में, और एब्सोल्यूट जीरो में तो पहुंच भी नहीं सकते। तो ये हुआ हमारा कार्नोट रेफ्रिजरेटर के बारे में। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या करते हैं, अपने न्यूमेरिकल्स बनाना शुरू कर देते हैं। हमने थ्योरम के बारे में भी देख लिया, कार्नोट इंजन के बारे में भी देख लिया एकदम डिटेल में। अब हम बनाएंगे आराम से न्यूमेरिकल्स, तो हमें सारी चीजें समझ में आएगी और आपको मैं हर न्यूमेरिकल का ब्लॉक डायग्राम भी बना के दिखाऊंगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, कंसीडर ए कार्नोट साइकिल। ठीक है, एक कार्नोट साइकिल कंसीडर करना है, ऑपरेटिंग बिटवीन टेम्परेचर T1 क्या है 500 केल्विन में और T2 है हमारा 300 केल्विन में। ठीक है, सोर्स का टेम्परेचर 500 केल्विन और सिंक का temperature 300 kelvin, producing a 1 kilo joules of mechanical work. तो ये इंजन 1 किलो जूल्स का क्या कर रहा है, मैकेनिकल वर्क प्रोड्यूस करके दे रहा है पर साइकिल, हर साइकिल में। ठीक है, find the heat transfer to और बाय द इंजन, बाय और टू द रिजर्वायर। हमें क्या करना है, हीट ट्रांसफर इंजन को कितनी मिल रही है या इंजन कितना हीट, अ, मतलब इंजन कितना हीट ले रहा है या इंजन कितना हीट दे रहा है या रिजर्वायर कितनी हीट दे रहे हैं और कितनी हीट ले रहे हैं, मतलब Q1 Q2 दोनों निकालना है यहाँ। यही चीज हमें क्या बोली, निकालने बोली गई यहाँ, ठीक है, सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, कार्नोट इंजन दे दिया है। ये चीज देखिएगा आप कि कौन सा इंजन दे रहा है कौन सा नहीं दे रहा है, क्योंकि उससे क्या होंगे, फॉर्मूले चेंज होंगे। तो गिवन वैल्यूज लिखते हैं, मैं आपको हर चीज बता दूंगा क्या ध्यान रखना है और क्या लगेगा। क्या दिया है फर्स्ट हमें, T1 दिया है, मतलब सोर्स का टेम्परेचर दिया है 500 केल्विन। T2 दिया है हमें, सिंक का टेम्परेचर दिया है 300 केल्विन, और वर्क दिया है हमें कितना वो इंजन वर्क प्रोड्यूस कर रहा है, कितना, 1 किलो जूल्स का। ठीक है, क्या निकालना है हमें, निकालना है हमें Q1 और Q2 निकालना है, कितनी हीट इंजन ले रहा है और कितनी हीट इंजन रिजेक्ट कर रहा है। ये दो चीज क्या करनी है हमें, कैलकुलेट करनी है। ठीक है, बनाते हैं इसको। तो क्या बोला है हमें, कार्नोट इंजन के बारे में बोला है। तो कार्नोट इंजन से आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि ये क्या है, रिवर्सिबल हीट इंजन है।
जिसको उल्टा कर दे तो रेफ्रिजरेटर भी बन जाएगा। ओके, डायग्राम बनाते हैं। सोर्स का टेम्परेचर क्या रहता है? T1 रहता है। एक हीट इंजन है, तो ये क्या होगा यहाँ पे? एक हीट इंजन, नीचे क्या रहेगी? सिंक रहेगी हमारी। सिंक का टेम्परेचर क्या होगा? T2, T1 T2 हमें गिवन है। अब ये क्या करेगा? ये इंजन हीट लेगा Q1 और हमें क्या देगा? वर्क प्रोड्यूस करके देगा, और कुछ अमाउंट ऑफ हीट वो क्या करेगा? रिजेक्ट कर देगा सिंक में। यही चीज है। और हमें W की वैल्यू दी है वन किलो जूल। ओके, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं? अपना एनालिसिस कर सकते हैं। कौन सा वाला? इस हीट इंजन को पॉइंट ले लें, अंदर क्या आ रहा है? ऐसा आप हमेशा करके देखेंगे तो आपको कभी डाउट नहीं होगा। अंदर आ रहा है Q1, बाहर निकल रहा है W, और बाहर एक और चीज क्या निकल रही है? Q2 भी निकल रही है। तो Q1 इक्वल टू क्या हो गया? अंदर इक्वल टू दोनों बाहर वाले, W प्लस Q2। तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा? Q1 माइनस Q2। ठीक है, ये एनालिसिस तो आप करके रख ही लीजिए, हमेशा आपको काम ही आएगा। ठीक है, अब हम यूज करते हैं थर्मल एफिशिएंसी का फॉर्मूला, क्योंकि उससे क्या हो जाएगी, सारी चीजें समझ में आ जाएगी। थर्मल एफिशिएंसी और आर भी लिख देते हैं सबस्क्रिप्ट में, क्योंकि एक प्रकार का रिवर्सिबल इंजन है। मैक्सिमम आपको रिवर्सिबल इंजन ही मिलेंगे क्वेश्चन में। ठीक है, क्या होता है फॉर्मूला इंजन का? एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है? आउटपुट बाय इनपुट। आउटपुट क्या है इस इंजन का? वर्क। इनपुट क्या है? इसमें मिल रही है हीट Q1। ठीक है, अब W को हम क्या लिख सकते हैं? Q1 माइनस Q2 लिख सकते हैं, बिल्कुल। और नीचे क्या है यहाँ पे? Q1। ये तो है ही, साथ ही साथ अब ये क्या है, एक रिवर्सिबल इंजन है, तो इसको हम T के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, T1 minus T2 by T1। तो अब हम क्या करेंगे, किन दो चीजों को कंपेयर करेंगे, इसको और इसको, दोनों तो बराबर ही है, सब बराबर में ही है। ठीक है, तो यहां से हमें क्या निकालना है, पहले हमें Q1 निकालना है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, Q1 ऊपर चले जाएगा और ये इधर, तो W के पास क्या आ जाएगा, क्रॉस दोनों आजू बाजू में रखते हैं और क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। क्या निकालना है हमें, Q1 निकालना है। ठीक है, तो यहां पे हो जाएगा W T1, W के पास ये T1 चले जाएगा और T2 माइनस T1 इसके नीचे में आ जाएंगे, T1 माइनस T2, और ये Q2 क्या होगा, ऐसे ऊपर चले जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई होके, इक्वल टू Q2। ये आ जाएगा एक्सप्रेशन। बिल्कुल इस एक्सप्रेशन में वैल्यू पुट कर देते हैं ये वाले एक्सप्रेशन में, तो क्या मिल जाएगा, हमने क्या लिख दिया, Q2 लिख दिया, क्या Q1 होगा, Q1, क्योंकि हम तो Q1 ही निकाल रहे हैं ना, और Q1 ही इनपुट रहती है उस इंजन की। ठीक है, देखते हैं Q1 कितना आएगा, W कितना दिया है हमें, एक किलो जूल का दिया है। ओके, किलो जूल में ही रखते, कोई टेंशन नहीं, आंसर भी किलो जूल में आ जाएगा। Into T one, T one, T one कितना दिया 500, और T one minus T two पांच सौ माइनस तीन सौ, तो ये हो जाएगा 500 डिवाइड बाय 500 माइनस तीन सौ। तो यहां से हम सॉल्व करेंगे तो Q1 आ जाएगा हमारा, और Q1 कितना आएगा, 2.5 किलो जूल्स। मतलब वो इंजन आप देखिए 2.5 किलो जूल्स की क्या लिया था, ही, हीट लिया था, मगर वर्क कितना प्रोड्यूस करके दिया हमें, एक किलो जूल का ही दिया। इसका मतलब कुछ हीट तो वो रिजेक्ट कर दे रहा है सिंक में, और कितनी हीट रिजेक्ट कर दे रहा है, कॉमन लॉजिक समझ में आ जाएगा। 2.5 किलो जूल्स की हीट लिया और 1 किलो जूल का बस हमें वर्क करके दिया, तो 1.5 किलो जूल्स की वो हीट क्या कर रहा है, रिजेक्ट कर दे रहा है। और यही चीज हमें निकालनी है, Q2, Q2 भी निकालना है। तो एंड Q2 क्या होगा हमारा, देखते हैं, हमने एक एनालिसिस करके रखा है इसलिए हम बोलते हैं ये एनालिसिस काम आएगा कि यहाँ पे Q2 देखते हैं, यदि Q2 को देखेंगे तो W को हमें माइनस करना पड़ेगा बस। तो Q2 equal to क्या हो जाएगा, W minus Q1 minus W, sorry Q1 minus W। ये देखिए Q2 equal to क्या हो जाएगा, Q1 minus W, value put कर देते हैं। Q1 कितना आया है 2.5, W कितना है 1, तो कितना आ जाएगा Q2 हमारा 1.5 किलो जूल्स। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। यही दोनों चीज हमें निकालने बोला था, हमने क्या कर ली, कैलकुलेट कर ली। सिंपल सा क्वेश्चन है एकदम। यदि आप क्या करेंगे, डायग्राम बनाएँगे ऐसा, तो आपको हर चीजें समझ में आएगी, कोई दिक्कत होगी ही नहीं यहाँ पे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्या है, एक रेफ्रिजरेटर है। ओके, रीड करते हैं क्वेश्चन को। A refrigerator has to transfer an average of 263 joules of heat per second from a temperature. एक रेफ्रिजरेटर है जिसको हमेशा ट्रांसफर करना है, 263 joules of heat transfer करना है उसको from temperature minus ten degree Celsius to 25 degree Celsius. मतलब जहाँ पे अंदर ठंडा करना है वहाँ पे minus ten degree Celsius temperature है रेफ्रिजरेटर में, और सप्लाई किसमें कर रहा है वो रूम में 25 डिग्री सेल्सियस में। कैलकुलेट दी एवरेज, मतलब 10 डिग्री से हीट निकाल के वो 25 डिग्री में दे रहा है। Calculate the average power consumed, मतलब डब्ल्यू निकालना है हमें, कितना वो रेफ्रिजरेटर वर्क ले रहा है, assuming no energy losses in the process. No energy losses in the process, ये लाइन एकदम लास्ट में आई, मीनिंग नहीं लगता मगर इसी का मीनिंग है, क्योंकि इसी को समझ के हम टी वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, याद रखिएगा। नो एनर्जी लॉसेस बोला है तो कार्नोट रेफ्रिजरेटर हम मान सकते हैं इसको, मतलब एक रिवर्सिबल रेफ्रिजरेटर है ये। ओके, सॉल्व करते हैं अब इस क्वेश्चन को। तो नो एनर्जी लॉसेस बोला, वही क्या है यहाँ पे की पॉइंट है इस क्वेश्चन का। ठीक है, सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन का आंसर सेकंड वाला क्वेश्चन, गिवन वैल्यूज देखते हैं क्या क्या गिवन है हमें। क्या दिया है, Q2 दिया है हमें। Q2 मतलब उसको ट्रांसफर करना है इतनी हीट, माइनस दस डिग्री सेल्सियस से इतनी हीट निकालना है, तभी वो क्या होगा, रेफ्रिजरेटर वर्क करेगा। तो ये क्या दिया था हमें क्वेश्चन में, Q2 दिया था, जो कितना 263 जूल्स पर सेकेंड दिया है हमें। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं, जूल्स पर सेकेंड दिया है। क्वेश्चन में हमें क्या बोला है निकालने, फाइंड दी एवरेज पावर बोला है, हाँ इसलिए वो सेकंड्स में दिया है। ठीक, पावर क्या होती है? Watt, joules per second, watt, watt ही तो होती है पावर एक प्रकार से, तो ये भी क्या है, हीट भी वॉट में ही है। ठीक है, और क्या दिया हमें? टी टू दिया है, टेम्परेचर, किसका टेम्परेचर दिया है? सिंक का टेम्परेचर, जो क्या है माइनस दस डिग्री सेल्सियस। अब इसमें हम क्या करेंगे, 273 प्लस करेंगे, माइनस टेन प्लस 273, क्योंकि हमें सारा चीज किसमें करना है, केल्विन में करना है, याद रखिएगा। तो टी टू यहां से कितना आ जाएगा हमारा, माइनस दस प्लस टू सेवेंटी थ्री में से माइनस दस कर देते हैं हम, तो अपना आ जाएगा 263 केल्विन, 263 केल्विन आ जाएगा टी टू। ओके, और क्या दिया है हमें, टी वन दिया है, जो टी वन कितना है 25 डिग्री सेल्सियस में। ओके, सेल्सियस में तो केल्विन में चेंज करेंगे, 25 प्लस 273, फिर यहां से हमारा टी वन कितना आ जाएगा, मतलब सोर्स का टेम्परेचर 25 प्लस कर देंगे 273 में, तो सोर्स का टेम्परेचर आ जाएगा 298 केल्विन। ये निकल गया हमारा टेम्परेचर। ओके, और जो मेन इंपॉर्टेंट चीज बोला है उसको भी हम नोट कर लेते हैं क्योंकि वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Assume no energy loss, no energy loss, इसका मतलब क्या होगा, हम यहां पे मान लेंगे रिवर्सिबल रेफ्रिजरेटर है ये, मतलब कार्नोट इंजन ही उल्टा चल रहा है, हम ऐसा भी मान सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है, डायग्राम बना लेते हैं इसका ताकि हमें आसानी जाए। ये हो गई हमारी सोर्स, सोर्स कितने टेम्परेचर पे है, टी वन हमारा है 298 केल्विन पे है, ये हो गया हमारा टी वन। ठीक है, बीच में क्या लगा हुआ है, एक रेफ्रिजरेटर लगा हुआ है, ये हमारा रेफ्रिजरेटर। ऑब्वियस सी बात है ये क्या करेगा, वर्क लेगा, वर्क लेगा, ऊपर में तो हीट देगा ही Q1, और नीचे ये हीट निकालेगा कहां से, सिंक से, जो सिंक कितने टेम्परेचर पे, माइनस दस, मतलब 263 केल्विन पे है, मतलब ये क्या है T2 हमारा 263 केल्विन पे है। यहीं से ये हीट निकाल रहा है Q2, जो हमें क्वेश्चन में गिवन है कि कितनी वो हीट नीचे से निकाल रहा है। ओके, पूरी चीजें हमने बन गई। अब हमें क्या निकालना है, सिर्फ W निकालना है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्या निकालो, W निकालो, कितना वो पावर कंज्यूम करेगा ये रेफ्रिजरेटर। ओके, सॉल्व कर लेते हैं।
ठीक है, सारा चीजें हमने लिख ली, एनालिसिस हम कर सकते हैं बीच में, तो देखते हैं सीओपी देखते हैं, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, जिसको हम क्या बोलते हैं, बीटा। रेफ्रिजरेटर है तो डिजायर्ड इफेक्ट क्या होगा, desired effect by work input, desired effect Q2 होगा और वर्क इनपुट क्या है यहाँ पे W है। ओके, ये चीज लिख सकते हैं। अब क्या हो जाएगा, Q2 divide by W को हम क्या लिख सकते हैं, Q1 माइनस Q2, बिल्कुल लिख सकते हैं। फिर से एनालिसिस करते हैं, पॉइंट मान लेते हैं रेफ्रिजरेटर को, अंदर क्या जा रहा है W, बाहर क्या दे रहा है एक Q1, और अंदर एक और चीज क्या जा रही है Q2। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, बाहर जा रहा है Q1 equal to W plus Q2, तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q1 माइनस Q2। ठीक है, ये एनालिसिस तो आप करते रहेंगे हमेशा, तो आपको समझ में आते रहेगा। ओके, तो यहाँ पे हमने W की क्या कर दी, वैल्यू पुट कर दी। अब <coughs> अब रिवर्सिबल है तब <coughs> सॉरी तभी अब इसको हम टेम्परेचर के फॉर्म में लिख सकते हैं। नहीं होता, इरिवर्सिबल होता तो टेम्परेचर के फॉर्म में नहीं लिख पाते ये वाली स्टेटमेंट हम। ठीक है, ये हो गया हमारा फॉर्मूला। क्या निकालना है हमें, W बस निकालना है, ये W और Q2 पता है और दोनों टेम्परेचर पता है, तो यहाँ से हम ये दोनों को यूज करके क्या करते हैं, निकाल लेते हैं। W निकालना है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, W ऊपर चले जाएगा, तो W मतलब वर्क डन, W ऊपर चले गया, Q2 के पास क्या आ जाएगा, T1 माइनस T2, बिल्कुल T1 माइनस T2, और नीचे क्या आ जाएगा, ये T2 नीचे, तो ये आ गया T2 नीचे। Q2 की वैल्यू देखते हैं कितनी दी थी, 263 दिया था, बिल्कुल 263, और यूनिट क्या थी उसकी, जूल्स पर सेकंड में थी। ओके, जूल्स पर सेकंड में यहाँ पे भी ये रखा हुआ है। T1 क्या है हमारा, टेम्परेचर हमें T1 का दिया हुआ था 298 केल्विन माइनस T1 हमारा सोर्स का टेम्परेचर 263, ये क्या था हमारा सिंक का temperature, divide by T2, T2 क्या है हमारा 263, ये दोनों तो ऐसे ही दिख रहा है, आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से यदि हम वर्क डन देखेंगे तो वर्क डन कितना आएगा हमारे इंजन का, 35 जूल्स पर सेकंड में आएगा। क्यों जूल्स पर सेकंड में आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो 263 था ये भी जूल्स पर सेकंड में था, तो ये दोनों के टेम्परेचर की लिमिट्स, यूनिट्स कैंसिल आउट हो जाएँगी। जूल्स पर सेकंड में क्या आ जाएगा हमारा W। तो वो बोला है पावर निकालो, कितनी पावर इंजन कंज्यूम कर रहा है, तो आंसर क्या होगा, W हमारा W 35 वॉट्स बोल देंगे आप, क्योंकि जूल्स पर सेकंड क्या होता है, वॉट्स होता है। तो ये आ गया हमारा आंसर। एकदम सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल, बस क्या करना है, प्लस माइनस ही करना है आपको और थोड़ा बहुत वो करना है। ओके, तो ये क्वेश्चन हो गया होगा आपका। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक बार रीड करते हैं।
A Carnot engine takes 106 cal of heat. एक कार्नोट इंजन है जो 106 कैलोरीज की हीट ले रहा है from a source at 827 degree Celsius. ठीक है, एक सोर्स से ले रहा है जो 827 डिग्री सेल्सियस में है and exhausted to a sink of 27 degree Celsius. और कुछ पार्ट अपनी हीट जो इंजन नॉर्मली रिजेक्ट करता ही है उसको वो 27 डिग्री सेल्सियस के सिंक में कर रहा है। How much work does it gives? Okay, work निकालना है इंजन का हमें, इंजन है, ओके, इंजन का वर्क निकालना है, यहां हम आउटपुट बने, ठीक है। What is the engine thermal efficiency? Engine की थर्मल एफिशिएंसी क्या होगी ये भी पूछ रहा है। दूसरी चीज पूछा ये, also find out the coefficient of performance of the engine if this, if it is used to run in reverse direction. बिल्कुल कार्नोट इंजन है, उल्टा चलाएंगे कार्नोट इंजन को, रिवर्स कर देंगे तो वो रेफ्रिजरेटर बन जाएगा। तो बोला पहले वर्क डन निकालो जब वो इंजन रहेगा, जब वो इंजन रहेगा तब उसकी थर्मल एफिशिएंसी निकालो, और यदि हम उसको पूरा रिवर्स कर देते हैं तब उस इंजन की कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस निकालो। यदि कार्नोट इंजन रेफ्रिजरेटर बन गया तो बन जाएगा तब। थर्ड चीज, ओके, सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। तो फर्स्ट हम लिखेंगे अपनी गिवन वैल्यूज। पहले क्या क्या चीज गिवन है उसको हम नोट कर लेते तो क्या हो जाएगा, आसानी से सारी चीज समझ में आ जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या दिया है हमें, कार्नोट इंजन बोला है, तो ये चीज याद रखनी है, तभी हम टी वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं। कार्नोट इंजन हमें दिया है जो क्या है, एक रिवर्सिबल इंजन है, और इसको हम रिवर्स करेंगे इसी क्वेश्चन में। ओके, और क्या दिया है हमें, Q1 दिया है, इतनी हीट क्या कर रहा है वो आठ सत्ताईस, आठ सौ सत्ताईस डिग्री से ले रहा है, वो ज्यादा टेम्परेचर है मतलब वो सोर्स है, तो इतनी हीट वो क्या कर रहा है, सोर्स से ले रहा है। कितनी, ten to the power six cals, ten to the power six calories की हीट ले रहा है। ओके, तो यहां जो क्वेश्चन है इसमें क्या है, सिक्स पावर में नहीं गया है, कहां गया ये वाला सिक्स पावर में नहीं गया है, तो ये ten to the power six है, कोई दिक्कत नहीं, सॉल्व करने से पहले हमें पता चल गया। Ten to the power six calories की हीट, मतलब एक के पीछे छह जीरो की कैलोरीज की वो हीट ले रहा है। टी वन हमें कितना दिया है, सोर्स का टेम्परेचर 827 डिग्री सेल्सियस, तो यहां पे क्या करना पड़ेगा, इसको केल्विन में चेंज करना पड़ेगा। 827 प्लस 273, तो कितना आ जाएगा हमारा, टी वन आ जाएगा हमारा 1100 केल्विन, 1100 केल्विन आ गया। ओके, टी टू भी दिया है हमें, टी टू कितना दिया है, 25 degree Celsius, 27 degree Celsius, sorry 27 degree Celsius, तो 27 प्लस 273, तो ये कितना हो जाएगा, सिंक का टेम्परेचर कितना हो जाएगा, 300 केल्विन।
तो ये दिया है हमें 300 केल्विन। दोनों क्या निकल गया हमारा, टेम्परेचर उसमें निकल गया, केल्विन में निकल गया। ओके, क्या क्या निकालना है हमें यहाँ पे, निकालना क्या है, एक तो पहले वर्क डन निकालना है, ठीक है, दूसरा क्या निकालना है, थर्मल एफिशिएंसी निकालनी है, एफिशिएंसी टी एच, और बीटा निकालना है, यहां हम बोले सीओपी इफ रिवर्स्ड, जब इंजन को हम रिवर्स कर देंगे तब बीटा क्या होगा, ये चीज निकालने बोला है। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं, तो डायग्राम बना लेते हैं। सोर्स हमारी T1, बीच में क्या लगा हुआ है, रेफ्रिजरेटर लगा हुआ है। पहले क्या है, पहले तो हमारा इंजन है, ओके कोई प्रॉब्लम नहीं, पहले है हमारा हीट इंजन और नीचे क्या रहेगी हमारी सिंक T2, दोनों के टेम्परेचर हमको दिख रहे हैं। अब ये क्या करेगा, यहां से हीट इंजन है तो पहले तो सोर्स से हीट लेगा Q1, हमें देगा वर्क, और कुछ अमाउंट ऑफ हीट क्या करेगा Q2 sink में रिजेक्ट कर देगा, ठीक है। इनवर्ड आउटवर्ड एनालिसिस भी कर लेते, Q1 equal to W plus Q2, ये अंदर आ रहा है और ये दोनों बाहर जा रहे हैं, तो W equal to Q1 minus Q2, ये एक्सप्रेशन तो हर बार आएगा ही आएगा, तो आपको याद रखना ही है, ठीक है। पूरा इंजन हो गया, सब चीज हमने बना ली, ओके। तो फर्स्ट हमें निकालना है वर्क डन, तो पहले हम निकालते हैं वर्क डन, फिर थर्मल एफिशिएंसी निकालेंगे, फिर उसके बाद इंजन को रिवर्स करके कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस निकालेंगे। तो इसके लिए फिर यूज करना पड़ेगा फॉर्मूला थर्मल एफिशिएंसी का। इंजन है हीट इंजन, तो क्या देगा आउटपुट हमें वर्क देगा, और इनपुट में क्या लेगा Q1 हीट लेगा। W क्या है हमारा Q1 माइनस Q2 है, हमने अभी एनालिसिस किया अंदर आने वाली चीज और बाहर आने वाली चीज का, ये फॉर्मूला हर इंजन के लिए लग जाएगा, मगर इसके आगे वाला जो पार्ट है वो फॉर्मूला सिर्फ रिवर्सिबल इंजन के लिए लगेगा जो इस क्वेश्चन में है, और मैक्सिमम आपको शायद रिवर्सिबल इंजन ही मिले, T1 T2, ठीक है। यहां से हम क्या करते हैं, ये दोनों चीजों को कंपेयर कर लेते हैं, क्योंकि हमें क्या दिया है, Q1 दिया है क्वेश्चन में, Q1 हमें क्वेश्चन में गिवन है कि 10.6 कैलोरीज की हीट वो ले रहा है, ये Q1 की वैल्यू हमें गिवन है 10 टू द पावर 6 कैल, तो डाल देते हैं वैल्यू को, Q, W निकालना है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, बिल्कुल। तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q1 ब्रैकेट में T1 minus T2 divide by T1।
यही होगा, बिल्कुल वैल्यू पुट करते हैं। Q1 दिया है ten to the power six, T one कितना है 1100 केल्विन है, माइनस टी टू है हमारा 300 केल्विन, डिवाइड बाय टी वन हमारा क्या है, फिर आएगा 1100 केल्विन यहाँ पे, बिल्कुल। तो W कितना आ जाएगा, इसको आप सॉल्व करेंगे, नॉर्मल सा वो है तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो जीरो पॉइंट पावर काट के zero point seven two seven into ten to the power six आएगा। मतलब यदि इसको हम अच्छे से लिखना चाहें तो W आ जाएगा हमारा 7.27 इंटू पॉइंट एक ही लिए तो into ten to the power five. तो ये क्या आ गया हमारा आंसर, एक आंसर आ गया हमारा जो हमें वो वर्क डन निकालने बोला था। ओके, 7.27 into ten to the power five एक हमारा आ गया। ओके, अब फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हम देखते हैं थर्मल एफिशिएंसी निकालने के लिए। थर्मल एफिशिएंसी निकालने बोला तो देखते हैं क्या हो जाएगा। टेम्परेचर से ही निकाल सकते हैं क्योंकि सारे टेम्परेचर तो पता है, और थर्मल एफिशिएंसी में टेम्परेचर वाला फॉर्मूला कब लगाएंगे, जब वो क्या है रिवर्सिबल, मतलब जब वो इंजन रिवर्सिबल है तभी हम लगा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट करते हैं टेम्परेचर की। टी वन क्या था हमारा 1100 माइनस टी टू था हमारा 300 और टी वन फिर क्या था हमारा 1100। तो थर्मल एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी इंजन की, इंजन की थर्मल एफिशिएंसी आ जाएगी 72.72%, ये आ जाएगी थर्मल एफिशिएंसी 72.72 आएगी। अब इससे इंटू 100 करेंगे तो वो आपको ऐसा परसेंटेज में देगा। तो ये आ गई आपकी एफिशिएंसी। ओके, अब बोला बीटा निकालो, जब इंजन क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। तो नेक्स्ट अब हमें निकालना है बीटा। तो देखते हैं जब हमें इंजन रिवर्स करना है तो इसके लिए एक छोटा सा डायग्राम लगेगा। T1, अब ये रेफ्रिजरेटर बन गया, अभी क्या लेगा, वर्क लेगा, और T2, T2 से हीट लेगा ये Q2 और सोर्स को वो हीट देगा। तो अब ये क्या बन गया, रेफ्रिजरेटर बन गया। अब जब ये रेफ्रिजरेटर बन गया तो इसका हमें क्या निकालना है, बीटा या सीओपी निकालनी है। तो क्या होगा फॉर्मूला, डिजायर्ड इफेक्ट, बीटा बोले या सीओपी बोले, सेम चीज, फॉर्मूला होगा डिजायर्ड इफेक्ट। रेफ्रिजरेटर है, क्या होगा डिजायर्ड इफेक्ट उसका, Q2 divide by input क्या दे रहे हैं हम, वर्क, तो W। Okay, W हमको पता है, क्या हमें Q2 पता है अभी तक? नहीं पता है। ठीक है, तो आगे हम, हम क्या करेंगे, रिलेशन लगाएंगे। कौन सा रिलेशन लगाएंगे, जो मैंने आपको बोला था कार्नॉट रेफ्रिजरेटर में यूज करने का। क्या था वो रिलेशनशिप, मैं आपको दिखाता हूं। Q one by Q two is equal to T one by T two. ये रिलेशन से हम क्या निकाल सकते हैं, Q one by Q two और T one by T two निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये रिलेशन आता कैसे है इसको हम देख लेते हैं, क्योंकि यही रिलेशन हमें क्या करना है, देखना है। तो क्या था हमारा कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस का, क्या था, Q two Q one minus Q two by Q one, ठीक है, टी टू आ जाएगा, ठीक है। ये रिलेशन आप क्या कर सकते हैं, ऐसी नॉर्मली भी निकाल सकते हैं वैल्यू रख के। कहाँ गया कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस वाला, इसी में वैल्यू रख के आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, क्योंकि M C V D T होता है, टेम्परेचर एक है, थर्मल कैपेसिटी इन्फिनाइट है, तो यहाँ से क्या निकल जाएगा हमारा Q2 निकल जाएगा। देखते हैं आगे बढ़ते हैं, ये वाली चीज जो हमने देखी इसको हम क्या कर सकते हैं, प्रूव भी कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। देखते हैं क्या होगा, इंजन की जो एफिशिएंसी होती है, थर्मल एफिशिएंसी, वो क्या होती है, Q1 one minus Q two by Q one. अब ये क्या है, यहाँ पे ये इंजन की एफिशिएंसी, कार्नोट इंजन की, कोई दिक्कत नहीं, उल्टा कर दे तो रेफ्रिजरेटर भी बन जाता है, कोई टेंशन नहीं। और यही क्या होता है हमारा आया expression one minus T one minus T two by T one, same वैसा ही लिख सकते हैं उसको टेम्परेचर के टर्म में, ठीक है। दोनों के नीचे दे देते हैं, Q one by Q one minus Q two by Q one equal to T one by T one minus T two by T one. देखते हैं क्या क्या कैंसिल आउट हो जाएगा। ये दोनों तो आपस में कैंसिल आउट हो ही रहे, ये दोनों भी आपस में कैंसिल आउट हो ही रहे, वन तो बना ही रहे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, एक वन है और इधर क्या है, ऐसा है, ओके, दोनों क्या हो गए अपने कैंसिल आउट हो गए यहाँ पे। तो वन माइनस क्या आया, एक्सप्रेशन आया हमारा one minus Q two by Q one equal to one minus T two by T one, यही एक्सप्रेशन आया। अब दोनों वन को हम क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं इधर से, और दोनों नेगेटिव साइन को भी कैंसिल कर सकते हैं। तो एट लास्ट क्या आया, Q two by Q one is equal to T two by T one, उल्टा कर देंगे तो उल्टा कर देंगे तो Q one equal to T one, और क्यू वन के सामने टी वन, क्यू टू के सामने टी टू, तो यही चीज तो आएगी, यही चीज आएगी, कोई टेंशन नहीं। तो यहाँ पे क्या है, इससे हमें क्या मिलेगा, क्यू टू मिल जाएगा, क्योंकि हमें क्यू वन तो पता है और टी वन टी टू पता है, ठीक है। तो अब निकालते हैं हम, अब हम निकाल लेते हैं अपना Q2। तो Q2 equal to क्या हो जाएगा, यहां से हम Q2 निकालेंगे तो Q1 one into T two by T one, value put करते हैं। Q1 क्या था हमारा, ten to the power six cal था, इंटू टी टू क्या था हमारा तीन सौ केल्विन, और टी वन था हमारा ग्यारह सौ केल्विन। तो Q2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे, zero point two seven into ten to the power six, या इसको हम बोले अच्छे से लिखें तो Q2 हो जाएगा हमारा two point seven into ten to the power five, ten to the power five unit क्या चल रही, कैल, क्योंकि हमने क्या सारी चीज किसमें ले रहे हैं, कैलोरीज में ले रहे हैं।
कैलोरीज। तो ये आ गया हमारा Q2। Okay, अब जब Q2 आ गया है तो अब हम सीओपी निकाल सकते हैं, बिल्कुल। तो जब उसको हम रिवर्स वर्क करने लग गए उस इंजन को, वो क्या हो जाएगा, Q2 by W। Q2 कितना आया हमारा, 2.7 into ten to the power five, और वर्क डन देखते हैं हमारा कितना आया था। वर्क डन हमने निकाला था 7.27 into ten to the power five, ठीक है। इतना ही वर्क वो ले भी रहा होगा, याद रखिएगा। रिवर्स होने के बाद पहले वो जितना वर्क दे रहा था इंजन, कार्नोट इंजन, उसको रिवर्स कर दिए तो वो उतना ही वर्क लेगा जब वो रेफ्रिजरेटर बन जाएगा, याद रखिएगा। ये चीज तो हमने अभी थ्योरम में भी देखी है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, divide by 7.27 into ten to the power five, ten to the power five, ये तो कैंसिल आउट हो ही जा रहा है, तो सीओपी या हम बोले उसको बीटा, वो कितना आ जाएगा हमारा 0.371, 0.371 क्या आ जाएगी हमारी कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस आ जाएगी। ऐसा ही आता है आंसर, और ये भी क्या है, सही। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा सॉल्व। ओके, एक और क्वेश्चन देखते हैं लास्ट हमारा इस चैप्टर का, तो उससे क्या हो जाएगा हमारा ये पूरा चैप्टर थर्मोडायनेमिक्स कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन को रीड करते हैं, देखते हैं क्या बोल रहा है। A Carnot engine with ideal gas is used for freezing water. एक कार्नोट इंजन है जिसमें क्या हो रही है, कार्नोट इंजन मतलब रिवर्सिबल इंजन, आइडियल गैस हम यूज कर रहे हैं पानी को फ्रीज करने के लिए, वाटर को, which is at zero degree Celsius. ठीक है, ऑब्वियसली बात है फ्रीज करेंगे तो जीरो डिग्री वाटर से और जीरो डिग्री आइस बनेगा। The engine is operating by 500 watt of electric motor. ठीक है, जो इंजन है उसको हम एक मोटर से ऑपरेट कर रहे हैं, जो मोटर की पावर कितनी है, 500 वॉट पावर मोटर दे सकती है। ठीक है, हैविंग एन एफिशिएंसी ऑफ 50%, मतलब मोटर की 500 वॉट उसकी पावर है मगर उसकी एफिशिएंसी 50% ही है, मतलब वो अपनी पावर का 50% ही दे पाएगी इंजन को, मतलब कितना 250 वॉट ही दे पाएगी वो इंजन को, मतलब वर्क आउटपुट मिल गया हमें, वर्क आउटपुट मिल, रेफ्रिजरेटर है एक प्रकार का, कार्नोट इंजन बोला तो ऑब्वियसली बात है पानी को वो ठंडा कर रहा है, रिवर्स चलाएँगे, कार्नोट रेफ्रिजरेटर है इस क्वेश्चन में। और कितना उस इंजन को पावर कितनी मिल रही है एक मोटर से, 250 वॉट की, क्योंकि 50% एफिशिएंसी है। Find the time to freeze 25 KG of water, समय निकालो बोल रहा है 25 किलो पानी को फ्रीज करने के लिए। Take 25 degree Celsius and 0 degree Celsius as the source and sink. 25 को सोर्स, 0 को सिंक लेना है। Latent heat of the ice is 333 into ten to the power three joules per KG. ये क्या दिया है हमें, लेटेंट हीट दिया है। तो याद रखिएगा यहाँ पे हमें टाइम निकालने बोल रहा है कि कितना टाइम लगेगा पानी को साइक्लिक प्रोसेस में करने के लिए। तो इसको हम कैसे निकालेंगे, यूनिट बैलेंस करके ही हमें पता चल जाएगा कितने सेकंड्स में आंसर आएगा, अलग से कोई फॉर्मूले की जरूरत पड़ेगी नहीं पड़ेगी। एक हीट हम इंजन के हिसाब से निकालेंगे, एक हीट हम एमएल करके निकालेंगे, तो एक में सेकंड्स रहेगा तो इसका मतलब हमें मिल जाएगी 500 वॉट है तो ऑब्वियसली बात है जूल्स पर सेकंड में एक चीज चलेगी और हमें सारी चीजें मिल जाएगी। ठीक है, सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। तो फर्स्ट हमारी गिवन वैल्यूज क्या क्या गिवन है देखते हैं। कार्नोट इंजन है, कार्नोट इंजन बोला है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे वो क्या कर रहा है, रेफ्रिजरेटर जैसा वर्क कर रहा है, याद रखेगा। तो किसी को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कार्नोट इंजन बाजू में रेफ्रिजरेटर लिखा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, सारे प्रोसेस उसके रिवर्स कर दो, रेफ्रिजरेटर बन जाता है। तो यहाँ पे एक रिवर्सिबल इंजन यूज हो रहा है, सही तरीके से बोला जाए तो। ओके, टी टू दिया है हमें कितना, जीरो डिग्री सेल्सियस सिंक का टेम्परेचर, इसका मतलब ये कितना होगा, 273 केल्विन। टी वन दिया है हमें, टी वन कितना दिया है हमें, 25 डिग्री सेल्सियस। तो ये कितना हो जाएगा, इसमें हम प्लस टू सेवेंटी थ्री करेंगे तो 25 प्लस टू सेवेंटी थ्री, तो टी टू आ जाएगा हमारा, टी टू आ जाएगा 298 केल्विन, 298 केल्विन। ओके, टी टू भी आ गया और टी वन भी आ गया। इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक जो मोटर है जिससे वो रन कर रहा है उसकी पावर कितनी है, 500 वॉट दिया है, मगर उसकी जो एफिशिएंसी है वो कितनी है, 50% ही है। इसका मतलब टोटल वर्क आउटपुट जो इंजन ले रहा होगा वो कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा जस्ट इसका। तो जो वर्क आउटपुट इंजन ले रहा होगा वो कितना ले रहा होगा, 250 वॉट, क्योंकि 50% ही एफिशिएंसी है, उतना ही वो दे सकता है। तो ये क्या मिल गया हमें, डब्ल्यू भी मिल गया इस डाटा से। ओके, और एक और डाटा क्या दिया है हमें, मास दिया है यहाँ पे वाटर का कितना, 25 केजी, और लेटेंट हीट दी है, मतलब जब वो फेस चेंज करेगा तो उस समय वो कैसी हीट लेगा, 333 into ten to the power three joules per KG, joules per KG. Okay, ये सारी चीजें हमें क्वेश्चन में गिवन है। ठीक है, रेफ्रिजरेटर है तो डायग्राम भी जल्दी से बना लेते हैं, ब्लॉक डायग्राम। टी वन ये हमारा रेफ्रिजरेटर लेगा, ये वर्क लेगा, जो कौन दे रही है उसको, इलेक्ट्रिक मोटर दे रही है 50% एफिशिएंसी के साथ, मतलब 250 किलो जूल्स, 250 वॉट का वर्क दे रही है, मतलब जूल्स पर सेकेंड। ओके, तो रेफ्रिजरेटर क्या करता है, एक सिंक से हीट निकालता है Q2 और सोर्स को हीट दे देता है Q1। तो ये बन गया हमारा ब्लॉक डायग्राम भी रेफ्रिजरेटर का। ओके, तो क्या यूज करेंगे हम, फॉर्मूला सीओपी का।
कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस या बोले बीटा, दोनों से आप डिनोट कर सकते हैं, मैं तो दोनों चीज दिखा रहा हूं आपको। क्या होगा, desired effect by work input. Desired effect क्या होता है रेफ्रिजरेटर का, जहां नीचे वो ठंडा करता है, यहां से वो हीट निकालता है इस एरिया से, ये फ्रिज के अंदर का एरिया, ये रूम के अंदर का एरिया जहां पे एसी लगे रहते हैं, यहां से हीट निकालता है। तो डिजायर्ड इफेक्ट Q2 और वर्क इनपुट क्या दे रहे हैं हम, W दे रहे हैं। ओके, और ये क्या है, कार्नोट इंजन है, तो रिवर्सिबल इंजन की हम सारी स्कीम इसमें लगा सकते हैं। तो क्या हो जाएगा T2, और W क्या होता है Q1 minus Q2, तो T1 minus T2 सीधा अब हमने ले लिया। ओके, Q2 निकालते हैं, Q2 देखते हैं कितना आ रहा है, तो W into T two by T one minus T two, यही होगा। W हमें पता चल गया कितना है, 250 वॉट लग रहा है, जूल्स पर सेकंड में है ये। Okay, into T two, T two कितना था हमारा, 0 डिग्री सेल्सियस पे उसका सिंक था 273 केल्विन, तो यहां पे आ जाएगा 273 into divide by T one. T one हमारा कितना है, टी वन है हमारा, यहाँ पे एक मिस्टेक टी टू लिखा हुआ है, यह है टी वन, क्योंकि हमने ऊपर टी वन निकाला है 275। तो <clears throat> वैल्यूज एक बार चेक कर लेते हैं। टी टू है हमारा 273, ये हो जाएगा टी वन हमारा 298 माइनस 273, टी वन की वैल्यू 298 आई है। ओके, अब पुट कर दिए, यहां से हम क्या कर सकते हैं, Q2 निकाल सकते हैं। तो Q2 कितना आ जाएगा हमारा, 2730 यूनिट्स क्या आएगी, जूल्स पर सेकेंड। ये यूनिट ही यहाँ पे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी से क्या मिलेगा, हमें आंसर मिलेगा। क्यों जूल्स पर सेकंड में आई उसकी यूनिट, क्योंकि जो यहाँ पे W था वो वॉट में था, वॉट का मतलब क्या है, जूल्स पर सेकंड में था यहाँ पे W। तो बाकी टेम्परेचर तो अपनी लिमिट्स यूनिट्स कैंसिल करा लिए, तो जूल्स पर सेकंड में आया। ओके, ये चीज हो गई। अब आगे बढ़ते हैं। अब टोटल हीट जो एक्सट्रैक्ट होगी 25 केजी वाटर से, वो कैसे निकाल सकते हैं, Q is equal to M L. इतना ही हीट क्या लेगा वाटर, मतलब फ्रीज कर रहे हैं उसको, तो इतनी हीट वो क्या करेगा, रिलीज करेगा, इतनी हीट वो छोड़ेगा। और Q2 में भी कितनी हीट वो छोड़ रहा था, वो मतलब Q2 से उतनी हीट वो निकाल रहा था, ठीक है। तो एम एल क्यू ले लेते हैं। एम कितना दिया है हमें, 25 किलो दिया है, और लेटेंट हीट कितनी दी है, 333 into ten to the power three. Okay, ये जो पूरी टर्म आएगी ये आएगी जूल्स में, याद रखिएगा। तो Q इक्वल टू कितना आ जाएगा, सिर्फ यहाँ पे जूल्स है। लेटेंट हीट की यूनिट क्या थी देखते हैं, जो क्वेश्चन में हमें दी थी जूल्स पर केजी गिवन थी, बिल्कुल यहाँ पे जूल्स पर केजी रखेंगे और एम तो खुद केजी में है, तो यहाँ पे केजी में खुद एम है और जूल्स पर केजी रखेंगे तो केजी केजी कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ इसका आंसर जो आएगा वो किसमें आएगा, जूल्स में आएगा। और कितना आएगा, eight two five triple zero joules. तो इतनी हीट हमको क्या करनी पड़ेगी, वाटर से निकालनी पड़ेगी। कब? जब सराउंडिंग अपना एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में, सराउंडिंग हमारा कितने टेम्परेचर में, 25 डिग्री में, और वाटर को हमें 0 डिग्री सेल्सियस में फ्रीज करना है, तो इतनी हीट हमको निकालनी पड़ेगी। एक साइकिल में हीट अपना रेफ्रिजरेटर कितनी हीट निकालेगा, इतनी एक सेकंड में निकालेगा, जूल्स पर सेकंड, और टोटल इतनी हीट निकालनी है तो कितना टाइम लगेगा, दोनों को डिवाइड कर देते हैं। तो टाइम टेकन, और एक के पास सेकंड है यूनिट्स में और एक के पास नहीं है, तो ऑलरेडी हमारा आंसर आ जाएगा। टाइम टेकन इक्वल टू क्या हो जाएगा, आ, हमें सेकंड चाहिए तो इसको ऊपर रखेंगे, Q divide by Q two कर देंगे, तो eight two five triple zero divide by two seven three zero. ऊपर वाले के पास क्या है, जूल्स, नीचे वाले के पास भी जूल्स, अगर पर सेकंड भी है तो सेकंड ऊपर में आएगा, तो जूल्स जूल्स कैंसर, सिर्फ हमारा आंसर आ जाएगा सेकंड्स में, और यही टाइम हमें चाहिए था। तो टाइम हमारा टी कितना आ जाएगा, ये दोनों को आप सॉल्व करेंगे तो टाइम आ जाएगा three zero four nine point four five seconds. इतना सेकंड्स लगेगा उसको, उस इंजन को, उस वाटर को 0 डिग्री सेल्सियस में फ्रीज करने के लिए। तो ये आ गया हमारा आंसर, इतना सेकंड टाइम लगेगा उस इंजन को। ठीक है, तो इसी के साथ क्या होता है हमारा <clears throat> थर्मोडायनेमिक्स कंप्लीट, ये वाला चैप्टर पूरा कंप्लीट। इसके पहले भी हमने प्रीवियस बहुत सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं, तो जितने भी लोग नहीं देखे वो जाके देख सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही, थैंक यू।